शिवराज कैबिनेट अब बनी गई शिवराज के गले के फांस। काहे कि अब केवल चार कैबिनेट मंत्री के जगह खाली, हालात ऐसा कि एक अनार सौ बीमार। विंध्य क्षेत्र के ये पहल bagheli news चैनल में हम कनिष्क तिवारी अपना पंचन का सभी जनन का प्रणाम करी थे और शुरू करी थे एक बेहद दिलचस्प खबर कि मध्य प्रदेश में अब कांग्रेस के अंत हुई के बीजेपी के उदय होएगा। शिवराज स्थायी बहुमत लेके मध्य प्रदेश में तीन साल के कार्यकाल स्थायी रूप से आगे बढ़ाई, किंतु शिवराज खितिरी या कार्यकाल बेहद चुनौती शुरुआती दौर में हो चुका है। शुरुआती दौर में चुनौतीपूर्ण से है कि आस या लगाए रहे भाजपा के विधायक, कद्दावर विधायक जो पांच पांच छह छह बजे से विधायक हैं कि या जो टीम ही सिंधिया समर्थक मां जो मंत्री बनाए गए रहे उ चुनाव हार गई ही तो उनके जगह मां वरिष्ठ विधायकन का मंत्रिमंडल में स्थान मिल जाई, किंतु सिंधिया समर्थक जो है अधिकतर मंत्री या चुनाव जीत गए, जौने के चलते अब महज केवल शिवराज के पास चार कैबिनेट मंत्री के जगह ही। ओका लेके अब कहो न कहो यह ख्याल आ रहा है और शिवराज की बेहद बड़ी चुनौती सामने आ रही है कि अब यह चार मंत्रिमंडल में चार मंत्री जो पद हैं कैबिनेट के ओमा आखिर शामिल हुई तको। तो शुरू करी थी यह खबर का कि मध्य प्रदेश के अट्ठाईस सीटन में उपचुनाव में उन्नीस सीटन में जीत मिले के बाद shivraj singh चौहान सरकार का बहुमत तो हासिल हो गया, लेकिन मुख्यमंत्री के सामने चुनौती कम नहीं आए। सबसे पहले चुनौती हुई कैबिनेट के विस्तार। कांग्रेस से बीजेपी में आए तीन दुई सिंधिया समर्थक मंत्री के चुनाव हारे के बाद अब जो है मंत्रिमंडल में चार और मंत्री का शामिल किया जा सकता है। एक स्थान पर एक स्थान जो है पहले से खाली पड़ा रहा, लेकिन प्रमुख दावेदार सात से अधिक विधायक हैं, जौने मां एक का मनावे खातिर बेहद कड़ी मेहनत करे का परी हुई करे का परी। kamalnath सरकार गिरे के बाद जो है सत्ता में आए शिवराज कैबिनेट में कांग्रेस से इस्तीफा दे के आए बाईस में से चौदह विधायकन का शामिल किन रहा मंत्रिमंडल में, जो में क्षेत्रवाद जो है क्षेत्रवार प्रतिनिधित्व जैसा समीकरण नहीं रहे, लेकिन अब दबाव रही। अब विंध्य महाकौशल विधायकन का मंत्री बनाए जाए की उम्मीद बढ़ी है। सवाल यह है कि कैबिनेट विस्तार के बाद विधानसभा अध्यक्ष को बनी, चुनाव हारे वाले सिंधिया समर्थकन का बीजेपी संगठन में जगह मिली या ना मिली, निगम मंडल के चुनावन में नियुक्ति का लेके शिवराज पर दबाव कम न रही। यह बेहद बड़ी बात है कि यह दौर या जो ताज मिला है शिवराज के शर्मा, वह काटन से भरा ताज है और वह काटन से भरे ताज में पहले चुनौती बेहद अहम ही। अब यदि बात की जाए विंध्य के, तो विंध्य में सबसे ज्यादा दबाव है शिवराज के ऊपर। शिवराज पर जो है विंध्य क्षेत्र के विधायकन के सबसे ज्यादा दबाव हुई। यहाँ से सीनियर विधायक गिरीश गौतम आवाज उठाव शुरू कर दी नहीं। मंत्रिमंडल में जगह दे के उनके द्वारा कहा गया है कि विंध्य का तवज्जो मिले चाहिए। उम्मीद है कि पार्टी यह बात पर विचार करी। विधानसभा अध्यक्ष जो है ओहू खितिर अबे काफी यदि कहा जाए तो सीनियर विधायक हैं, जो ने मां विधानसभा अध्यक्ष पद खितिर छह बार से विधायक एवं विंध्य के बड़े नेता केदार शुक्ल के दावा हो सकत है। गिरीश गौतम यह दौड़ में पीछे न रही। एक अलावा जो है निमाड़ से यशपाल सिसोदिया और नर्मदापुरम से पूर्व विधानसभा अध्यक्ष सीता शरण शर्मा के नाम यह पद खीतिर विचार में लीन जा सकत है। संजय पाठक और रामपाल सहित कई विधायक उम्मीदें बांध के बैठे। मंत्रिमंडल में जगह पावे खातिर जो, जो है कई ठे सीनियर विधायक सक्रिय हो गए हैं। शिवराज सरकार के पिछड़े कार्यकाल में मंत्री रहे संजय पाठक, रामपाल सिंह, गौरीशंकर बिसेन और राजेंद्र शुक्ल के अलावा नागेंद्र सिंह, रमेश बंदोला, अजय बिश्नोई यह दौड़ में शामिल हैं। अब सरकार की यदि बात की जाए सिंधिया के कार ही, तो सिंधिया के दखल जो है ये सरकार में बढ़ी। उपचुनाव में बीजेपी के खाता में उन्नीस सीट आवे के बाद जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया के पार्टी में प्रभाव बढ़ सकता है। संगठन के साथ साथ सरकार में अब उनके सुनी जाई। दरअसल सरकार में शिवराज के द्वारा जो है पिछले तीन कार्यकाल में राजनीतिक या में राजनीतिक परिस्थिति के सामना नहीं भाए। ताकतवर हो गए प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और चुनौती उन्हों का है। उपचुनाव में शानदार जीत के बाद जो है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा फुल ताकतवर हो गए हैं, लेकिन उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती यह है कि सिंधिया समर्थक के साथ तालमेल और असंतुष्ट का कार्यकारिणी में जगह देव हुई। प्रदेश कार्यकारिणी में फेर बदल फरवरी माह से अटका है। माना यह जान लाग है कि यह दौर जो है कार्यकारिणी के गठन के या समय माना जान लाग है। तो यह रही बेहद दिलचस्प खबर। और मां एक बात और ही कि तोमर के गढ़ हार चुके हैं। तोमर के गढ़ नरेंद्र सिंह तोमर एक कद्दावर नेता हैं और यह उपचुनाव जो है ग्वालियर क्षेत्र के कद्दावर नेता नरेंद्र सिंह तोमर की तीर एक बेहद बड़ा झटका है कि तोमर मुरैना से सांसद हैं, वहां बीजेपी के तीन सीट हार गए। हालांकि प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा यह इलाका से आवत है। तोमर सिंधिया जहां जहां वोट डाली वहीं चुनाव हार गए। नरेंद्र सिंह तोमर और ज्योतिरादित्य सिंधिया क्या नाम जो है ग्वालियर पूर्व विधानसभा क्षेत्र के मतदाता सूची में है और दोनों नेतन के द्वारा जो है वोट दीन का रहा। लेकिन जहां जहां नेता वोट मतलब ग्वालियर पूर्व में जब वोट डारिन तो वहां से बीजेपी हार गई। या बीजेपी के मुन्नालाल जहां सिंधिया तोमर वोट डारिन वहां से बीजेपी के मुन्नालाल गोयल 8,555 वोटन से कांग्रेस के सतीश सिकरवार से हारे हैं। तैयार रही बेहद दिलचस्प खबर। यह उपचुनाव के अबे कहा जाए खुमार खत्म नहीं हो रहा है। यह उपचुनाव के परिणाम के खुमार अबे कुछ दिन चली, किंतु शिवराज सरकार के सबसे बड़ी चुनौती कैबिनेट विस्तार है, जो में चार सिर्फ अनार के दाना है किंतु बीमार बहुत ज्यादा है और वो अनार का खाए चाहते तो अब देखब ये दिलचस्प हुई कि शिवराज कैबिनेट में विंध्य महाकौशल मध्य प्रदेश कैसा संतुष्ट होत है और के के सरमताज होत है, के ओके खातिर मंत्री पद खातिर मोहताज होत है। अपन बहुत ख्याल रखब, अपने परिवार के बहुत ख्याल रखब। धन्यवाद, प्रणाम।